निपुण कार्यक्रम को सफल बनाने के लिए आपके विकास खंड के हर विद्यालय की अपनी एक कार्य योजना होनी चाहिए। तो मैंने अपने विकास खंड सिरौली गौसपुर के विद्यालयों के लिए एक कार्य योजना सजेस्ट की है। पहला प्रश्न जो होगा वो सामान्य जानकारी का होगा, जैसे रजिस्टर में आपको लिखना है, निपुण कार्य योजना विद्यालय विकास खंड सिरौली गौसपुर जनपद बाराबंकी, प्रधानाध्यापक के हस्ताक्षर या मोहर जो भी जनरल चीजें हैं वो लिख दी गई हैं। ठीक है, ये पहला पेज है। इसके बाद जो आपके विद्यालय की स्थिति है, जो समस्याएँ हैं, जो समाधान है, उसके संदर्भ में कार्य योजना बिंदु आपको तय करने हैं। तो जैसे कुछ बिंदु मैंने यहाँ लिख दिए हैं, बच्चों की नियमित उपस्थिति, नियमित उपस्थिति हेतु अभिभावकों से संपर्क, नियमित उपस्थित हेतु जनप्रतिनिधियों, विद्यालय प्रबंध समिति के सदस्यों का सहयोग, नियमित रूप से आकलन करके ट्रैकर पर सूचना अंकित करना, निपुण लक्ष्य ट्रैकर के आधार पर कक्षावार नामांकन के सापेक्ष निपुण समूह दो या समूह बी, जो कि आपके साथ बच्चे चल रहे हैं, समूह एक, समूह ए, जो बच्चे पिछड़ रहे हैं, उपचारात्मक शिक्षण के लायक हैं, उनमें समूह में वर्गीकरण, मतलब तीन तरह के समूह बनाए जाएँगे। निपुण बालकों का समूह, जो बच्चे आपके सप्ताहवार कार्यक्रम के साथ चल रहे हैं उन बच्चों का समूह, और जिन बच्चों को उपचारात्मक शिक्षण की जरूरत है उन बच्चों का समूह। तीन समूह में आपको बांटना है। निपुण तालिका पर दक्षताओं का अंकन करना है, निपुण बच्चों का विवरण अंकित किया जाना है और इन बच्चों और इनके अभिभावकों का सम्मान किया जाना है। विशेष ध्यान दिए जाने वाले बच्चों जैसे समूह एक और समूह ए का स्तरानुसार नियमित उपचारात्मक शिक्षण किया जाना है और प्रत्येक बच्चे को किसी अध्यापक की जिम्मेदारी में देना है। ऐसा कोई भी बच्चा उपचारात्मक शिक्षण लायक नहीं छूटना चाहिए जिसकी जिम्मेदारी किसी अध्यापक को ना दी जाए। इसके बाद विद्यालय स्तर पर कार्य योजना बनानी है, कक्षा स्तर पर कार्य योजना बनानी है और विद्यार्थी स्तर पर कार्य योजना बनानी। कार्य पुस्तिका पर कार्य किया जाना है और बच्चों के स्तर अनुसार नियमित गृह कार्य दिया जाना है। अद्यतन शिक्षक डायरी और शिक्षण योजना की भी व्यवस्था होनी है। इसके अलावा भी अगर कुछ पॉइंट्स हैं तो आप अपने हिसाब से बढ़ा सकते हैं। नीचे जैसा कि प्रक्रिया है, सभी के हस्ताक्षर होने चाहिए। यहां पर सभी के हस्ताक्षर करा लिए गए। ठीक है, एक बार फिर से देख लीजिए कि कार्य योजना के प्रमुख बिंदु क्या हैं, ये लिखे गए हैं।
अब कार्य योजना बन गई आपकी। अब क्या करना है, कक्षावार आवंटन किया जाना है कि उस कक्षा की ज़िम्मेदारी किसी एक अध्यापक के सुपुर्द करना है। तो यहाँ पर कक्षाएँ लिख दी गई हैं, प्रभारी अध्यापक अध्यापिका का नाम है और हस्ताक्षर है कि आप इस कक्षा की पूरी व्यवस्था देखेंगे। केवल प्रधानाध्यापक ही जिम्मेदार नहीं होगा, सभी अध्यापकों को अपना अपना योगदान देना होगा विद्यालय को निपुण बनाने के लिए। इसके पश्चात जो है एक प्रमाण पत्र भी लेना सबसे प्रमाणित किया जाता है कि विद्यालय में अध्ययनरत बाल वाटिका कक्षा एक, कक्षा दो, कक्षा तीन के समस्त विद्यार्थियों का शैक्षिक स्तर ट्रैकर पर अंकित किया जा रहा है। ट्रैकर भरे जा रहे हैं या नहीं? देखिए, अगर ट्रैकर आप लोग नहीं भरेंगे तो किसी भी तरह से कोई भी आंकड़ा आपके पास नहीं आएगा। और ट्रैकर किसके आधार भरना है? ट्रैकर आपको कार्य पुस्तिका में बच्चों द्वारा किए गए कार्य के आधार पर भरना है। ट्रैकर भरने की प्रक्रिया आप लोगों को मालूम है। अगर नहीं मालूम है तो आप लोग कहेंगे तो मैं उसका भी वीडियो बना के आपके सामने प्रस्तुत कर दूँगा। तो ये प्रमाण पत्र ज़रूरी है। आपने कक्षा आवंटन कर दिया, अब आपका दूसरा लक्ष्य क्या है कि ट्रैकर हर अध्यापक भर रहे हैं या नहीं भर रहे हैं, इसका भी एक प्रमाण पत्र आप ले लीजिए। इसके बाद एक और प्रपत्र है, कक्षावार आकलन। यहाँ पर माह लिखा है, नीचे लिखा कक्षा लिखा है, नामांकन लिखा है और भाषा में तीन स्तर जो मैंने बताए थे वो तीन स्तर कौन से हैं? निपुण, समूह दो, समूह एक। निपुण कौन से बच्चे हैं, इसका कैसे आप आकलन करेंगे? ये आपके निपुण लक्ष्य ऐप के अनुसार जो बच्चे आपके निपुण हैं उनका ना, उनकी संख्या यहाँ पर लिखी जाएगी। और भाषा में समूह दो के कौन से बच्चे हैं? समूह दो के बच्चे कौन से होंगे? जो कि 50 परसेंट से ज़्यादा नंबर पा रहे हैं। मैंने सीख लिया आकलन प्रपत्र के अनुसार, कार्य पुस्तिका के मैंने सीख लिया आकलन प्रपत्र के अनुसार जो बच्चे 50 प्रतिशत से ज़्यादा अंक पा रहे हैं उनको समूह दो में उनकी संख्या लिखी जा रही। लेकिन जो बच्चे 50 प्रतिशत से कम अंक पा रहे हैं उनको समूह एक में रखेंगे भाषा में। इसी तरह समूह बी में गणित में कौन से बच्चे होंगे जो 50 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त कर रहे हैं, जिनको आप कह सकते हो ठीक ठाक बच्चे हैं। और समूह ए में कौन से बच्चे होंगे जिनको उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता है, यानी कि 50 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त कर रहे हैं। अब समस्या यहाँ आती है, कैसे पता करेंगे कौन से बच्चे समूह दो में है, कौन से बच्चे समूह एक में है, या कौन सा बच्चा समूह बी में है, कौन सा बच्चा समूह ए में है। प्रधानाध्यापक को कैसे जानकारी होगी? देखिए, यह प्रपत्र प्रधानाध्यापक के पास होना चाहिए पूरे विद्यालय का। अब प्रधानाध्यापक अपने शिक्षक से पूछेंगे कि आप बताइए कि आपकी क्लास में कितने बच्चे निपुण हैं, कितने बच्चे समूह दो में हैं, कितने बच्चे समूह एक में हैं, कितने बच्चे समूह बी में हैं, कितने बच्चे समूह ए में हैं। ये गणित में होगा समूह बी, समूह ए। अब अध्यापक कैसे उसका जो है अभिलेखीकरण करेंगे?
उसका देखिए अगला प्रपत्र मैं आपको दिखा रहा हूँ। यहाँ देखिए भाषा का है। अब हर कक्षा अध्यापक के पास जो प्रभारी जो आपने पहले एक प्रभार दिया है तो उस प्रभारी के पास यह प्रपत्र होना है। यानी कि कक्षाध्यापक के पास यह प्रपत्र होगा। इसी प्रपत्र पर कक्षाध्यापक, जैसे भाषा के हैं, यहाँ पर बाल वाटिका कक्षा एक, कक्षा दो, कक्षा तीन लिखा है। मान लीजिए कक्षा दो के टीचर हैं तो ये बाकी बाल वाटिका और कक्षा एक काट देंगे, तीन काट देंगे कक्षा दो हो जाएगा। माह मान लीजिए नवंबर है, नवंबर माह में कक्षा दो के भाषा के जो अध्यापक हैं, वो भाषा के प्रभारी हैं, वो क्या लिखेंगे यहाँ पर? निपुण लक्ष्य ऐप के आधार पर अपनी कक्षा के बच्चों का विवरण लिखेंगे। कितने बच्चे आपके निपुण हो गए, यहाँ पर विवरण लिख देंगे। ट्रैकर उन्होंने भरा होगा। ट्रैकर जो भरा है, ट्रैकर किसके आधार पर? कार्य पुस्तिका के जो मैंने सीख लिया प्रपत्र है, आकलन प्रपत्र, उसके अनुसार जो उन्होंने भरा, जो बच्चे 50 प्रतिशत से ज़्यादा अंक प्राप्त कर रहे हैं, अर्थात जिसमें आपने गोला नहीं बनाया है, जिसमें आपने गोला नहीं बनाया है, उन बच्चों के नाम यहाँ पर लिख देंगे। ठीक है। उसी तरह भाषा भाषा की बात मैं कर रहा हूं, जो बच्चे जिनमें आपने गोला बनाया है, यानी कि 50 प्रतिशत से कम बच्चे हैं, उनके नाम यहाँ पर लिख देंगे। ठीक। इसी तरह का भाषा का आपका है, भाषा का जो बनेगा, गणित का, सॉरी, गणित का इसी तरह प्रपत्र बनाना है, उसमें केवल समूह चेंज करने हैं। देखिए, ये देखिए यहाँ पर या प्रपत्र माह के अंत में प्रभारी अध्यापक अध्यापिका द्वारा माहवार भरा जाएगा, प्रभारी के हस्ताक्षर इसमें ले लीजिए। जो गणित का प्रपत्र होगा, गणित का वो उसी टीचर के पास होगा जो गणित के प्रभारी हैं किसी निश्चित कक्षा के। यहाँ पर समूह बी के बालक बालिका का नाम, समूह ए के बालक बालिका का नाम। देखिए निपुण लक्ष्य ऐप के आधार पर यहाँ पर उस बच्चे का, जो बच्चा 50 प्रतिशत से अधिक अंक प्राप्त कर रहा है, समूह बी वो कहलाएगा। उस बच्चे का नाम यहाँ लिख देंगे। समूह ए में कौन से बच्चे होंगे? जो कमजोर बच्चे हैं, जिनको आप कह रहे हो कि 50 प्रतिशत से कम अंक प्राप्त कर रहे हैं, जिनको उपचारात्मक शिक्षण की विशेष आवश्यकता है, उन बच्चों के नाम यहाँ पर लिखेंगे। ठीक। अब यह दोनों प्रपत्र लेकर संबंधित अध्यापक अपने प्रधानाध्यापक को सूचना उपलब्ध कराएँगे। कौन सी सूचना? वो सूचना कहाँ लिखी जाएगी? देखिए ये पता चल गया निपुण बालक कितने हैं और समूह बी के बालक कितने हैं, बालक बालिका, समूह ए के बालक बालिका कितने हैं। यह प्रपत्र लेकर संबंधित अध्यापक, कक्षाध्यापक अपने प्रधानाध्यापक के पास जाएँगे। अब प्रधानाध्यापक महोदय या महोदया अध्यापकों से प्राप्त सूचना के आधार पर यह प्रपत्र भरेंगे। जो मैंने पहले बताया था वही प्रपत्र है ये, कि आपको पता चल गया कक्षा एक में नामांकन कितना है तो आपको रजिस्ट्रेशन मिल जाएगा। अब ये आपको कक्षाध्यापक ने उपलब्ध कराया, कक्षा एक में इतने बच्चे निपुण संख्या लिख दिया, समूह दो में कितने बच्चे हैं, उसी प्रपत्र के आधार पर आपको मिल गया समूह दो में कितने बच्चे, समूह एक में कितने बच्चे हैं, यहाँ पर आपने लिख लिया। अब यह प्रपत्र प्रधानाध्यापक महोदय महोदया के पास हमेशा उपलब्ध होना चाहिए, कोई भी आपके पास इसी के आधार पर आप अपनी प्लानिंग बना सकते हैं। अब देखिए यह प्रपत्र आपको प्राप्त हो गया, अध्यापक ने आपको यह भी बता दिया कि कितने बच्चे हमारे पास ऐसे हैं जो समूह एक में हैं या समूह ए में है। भाषा में समूह एक उपचारात्मक शिक्षण योग्य बच्चों के लिए है, गणित में समूह ए उपचारात्मक शिक्षण बच्चों के लिए है। तो अब इन बच्चों के साथ हमको क्या करना है, प्रधानाध्यापक की क्या प्लानिंग होगी, कक्षाध्यापक को जोड़ते हुए उसके लिए एक प्रपत्र है। देखिए यह प्रपत्र आपको प्रधानाध्यापक प्रधानाध्यापक को कक्षाध्यापक के माध्यम से मिल गया। यहाँ पर आपने पहले लिख लिया समूह एक के बालक बालिका का नाम। अब प्रधानाध्यापक के पास एक सूचना ऐसी हो गई कि जिससे उनको पता चल गया कितने बच्चे हमारे विद्यालय के उपचारात्मक शिक्षण के पात्र हैं। तो अब हमको क्या प्लानिंग करनी है, प्रधानाध्यापक को शिक्षकों के साथ मिलकर क्या प्लानिंग करनी है, इसके इसका एक निर्धारित प्रारूप बनाया गया है। ये देखिए, यहाँ पर संबंधित कक्षाध्यापक ने प्रधानाध्यापक को बताया कि हमारे पास भाषा में मान लीजिए कक्षा दो में समूह एक के कितने विद्यार्थी, यानी कि उपचारात्मक शिक्षण के लायक कितने विद्यार्थी, यहाँ पर उस विद्यार्थी उन विद्यार्थियों के नाम नोट कर लिए गए। जिन बच्चों को उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता है उन बच्चों के नाम यहाँ पर नोट कर लिए गए। प्रधानाध्यापक महोदय ने क्या किया कि यहाँ पर प्रभार दे दिया कि इन बच्चों की जिम्मेदारी किसकी है। यहाँ पर यह ध्यान देना है, किसी विद्यालय में कम बच्चे हैं, ज्यादा अध्यापक हैं, तो उसी हिसाब से कार्य योजना बनेगी, यहाँ पर प्रभार दिया जाएगा। किसी विद्यालय में ज्यादा बच्चे हैं, अधिक बच्चे हैं और अधिक अध्यापक भी हैं, मान लीजिए कोई चार पांच का प्रभारी है या छह सात आठ का प्रभारी है, तो उसको भी कक्षाध्यापक प्रधानाध्यापक अपने हिसाब से इन उपचारात्मक शिक्षण के लायक बच्चों को का प्रभार दे सकते हैं। ये प्रधानाध्यापक के विवेक के पर निर्भर करता है। मान लीजिए कक्षा दो में नब्बे बच्चे ऐसे हैं जिनको उपचारात्मक शिक्षण की आवश्यकता है और विद्यालय में नौ टीचर हैं, तो अगर प्रधानाध्यापक चाहें तो अन्य अध्यापकों को भी जो संबंधित कक्षा नहीं पढ़ाते हैं उनको भी पांच पांच छह छह बच्चों का प्रभार दे सकते हैं, जिससे कि संबंधित कक्षा अध्यापक के ऊपर अनावश्यक दबाव न पड़े।
ये प्रधानाध्यापक के विवेक पर निर्भर है। सबसे पहले तो प्राथमिकता दी जानी चाहिए संबंधित कक्षा अध्यापक की, कि उसी को प्रभार मिले या उन्हीं को प्रभार मिले। लेकिन अगर बच्चे बहुत ज़्यादा हैं, लेकिन अध्यापक भी बहुत अधिक हैं तो प्रधानाध्यापक अपने विवेक पर प्रभार दे सकते हैं। अब मान लीजिए एक बच्चा था कोई कोई एक बच्चा है, उसके बारे में क्या करना है, बच्चे के शैक्षिक स्तर में सुधार एवं संभावित किए जा रहे प्रयास के संदर्भ में प्रधानाध्यापक की टिप्पणी प्रभारी अध्यापक से विचारोपरांत। मान लीजिए यहाँ पर दस बच्चे हैं, दस बच्चों के नाम लिख लिए, प्रभारी अध्यापक प्रभार दे दिया गया। अब संबंधित प्रभारी अध्यापक को बुलाकर प्रधानाध्यापक पूछेंगे, कक्षाध्यापक को बुलाकर पहले पूछेंगे कि इस बच्चे की समस्या क्या है। मान लीजिए यहाँ पर आता है उपस्थिति की समस्या है, नियमित उपस्थिति की समस्या है, तो क्या ज़िम्मेदारी किसकी होगी? जो प्रभारी अध्यापक होगा कि आप जो है इस बच्चे को पहले नियमित उपस्थित करिए विद्यालय में। मान लीजिए किसी ने कहा, किसी अध्यापक, कक्षा अध्यापक ने कहा कि नंबर दो का जो बच्चा है ये बोल नहीं पाता है, बोलता नहीं, बोल लेता है लेकिन बोलने का प्रयास नहीं करता। तो इसका मतलब यहाँ पर अध्यापक से विचारोपरांत, मतलब पूरे विद्यालय के अध्यापकों के साथ विचारोपरांत उस बच्चे का थोड़ा सा उससे बातचीत करके यहाँ पर प्रधानाध्यापक महोदय या महोदया लिख सकते हैं कि इस बच्चे की मौखिक भाषा विकास पर विशेष ध्यान देना है। तो यहाँ पर जो ये कॉलम है ये सबसे इंपॉर्टेंट है। सबसे पहले जो उपचारात्मक शिक्षण योग्य बच्चा है उसका विवरण लिख लिया, प्रभारी अध्यापक का लिख लिया। अब इस बच्चे के साथ क्या ये कार्य योजना बनाई जाए। देखिए कक्षा की कार्य योजना तो बन गई, विद्यालय की कार्य योजना बन गई, लेकिन इस बच्चे के साथ क्या कार्य योजना बनाई जाए इसको देखना है। और हर अध्यापक को प्रभार देना है, संबंधित अध्यापक की ज़िम्मेदारी फिक्स करनी है कि आप इस बच्चे की उपस्थिति, इस बच्चे की समस्या का निदान करें, क्योंकि विद्यालय निपुण तभी होगा जब हर अध्यापक अपनी ज़िम्मेदारी लेंगे। हर बच्चे की ट्रैकिंग की जाएगी, ट्रैकिंग के आधार पर उस बच्चे को रिमीडियल टीचिंग दी जाएगी। एक चीज और ध्यान रखना है, जो बच्चे निपुण हो गए हैं उनको छोड़ना नहीं है, उनको और उनकी तैयारी करानी। ऐसा ना हो कि हम उपचारात्मक शिक्षण के प्रयास में निपुण बच्चों को छोड़ दें, नहीं, सभी बच्चों पर ध्यान देना है, लेकिन सबसे ज्यादा ध्यान हमको किस पर देना है? समूह एक और समूह ए के बच्चों पर।
देखिए, बच्चे आएँगे, मान लीजिए कोई बच्चा है, कोई बच्चा कक्षा तीन का है, कुछ भी नहीं लिख पाता है, ना का पढ़ पाता है, ना खा पढ़ पाता है, ना गा पढ़ पाता है। तो आप कार्यपुस्तिका एक बार देखिए, हिंदी की कार्यपुस्तिका आप देखिए, उसमें शुरुआत कहाँ से की गई, वर्णमाला से ही शुरुआत की गई, तो वहीं से शुरुआत करिए। अब कक्षा तीन के बच्चा जो कखा गाघा नहीं जानता है, उसको आप कैसे उससे फ्लुएंट रीडिंग की अपेक्षा कर सकते हैं? कार्य पुस्तिका में पर्याप्त अवसर दिए गए हैं, पर्याप्त आपको सामग्री दी गई है, उसी पर अभ्यास कराएँ, निश्चित रूप से वो बच्चा समूह एक का बच्चा समूह दो में आएगा। लेकिन इसके लिए हड़बड़ी नहीं करनी है, प्रॉपर प्लानिंग करनी है और हर प्रपत्र पर आप साइन करवा सकते हैं, ठीक है। तो देखिए, प्रधानाध्यापक के पास ये विवरण होना चाहिए कि हमारे पास कितने बच्चे निपुण हैं, कितने बच्चे समूह एक में हैं, कितने बच्चे समूह दो में हैं, कितने बच्चे समूह ए में हैं, कितने बच्चे समूह बी में हैं और कितने बच्चे जो उपचारात्मक शिक्षण योग्य हैं उनके साथ उनका प्रभार किन अध्यापकों को दिया गया है। स्पष्ट होना चाहिए, तभी उन बच्चों का कल्याण हो पाएगा और हमारा विद्यालय निपुण हो, हो पाएगा। तो हर बच्चे की ट्रैकिंग, हर बच्चे को रेमेडी और जो निपुण बच्चे हैं उनको आगे प्रोत्साहित करते हुए आगे बढ़ाना। तो ये तो मेरी एक प्लानिंग थी। आप लोग अपने विद्यालय के हिसाब से, अपनी परिस्थिति के अनुसार, अपने विकास खंड के अनुसार, विद्यार्थियों की संख्या और अध्यापकों की संख्या के अनुसार अपने विद्यालय, अपने विकास खंड की कार्य योजना बना सकते हैं। धन्यवाद।